Kauwa Kala Kyun? बहुत बहुत सालों पहले सभी पक्षी सिर्फ सफ़ेद रंग के ही होते थे। इसके कारण पता ही नहीं चलता था कि कौन सा पक्षी कौन सा है, यही पहचान में नहीं आता था। अब आप ही कल्पना करो, हरे भरे पेड़ पर अगर एक सफ़ेद तोता बैठा हो तो वो तुरंत दिख जाएगा कि नहीं? इसलिए ऐसा ही होता था और सभी शिकारियों की मौज होती थी। उनको वे सफ़ेद पक्षी तुरंत दिख जाते थे और इसलिए हुआ ये कि सभी पक्षी घबरा गए। चिड़िया, तोता, चील, गरुड़, मोर, सभी पक्षी जमा हुए और उन्होंने अपनी ये शिकायत भगवान जी से की। भगवान को उनकी बात समझ में आई। वे बोले, ओ पक्षियों, मैं अब रंग बनाता हूँ। ठीक आठ दिन बाद सभी पक्षियों को जमा करके मेरे पास लाओ, मैं तुम सभी को रंग दूंगा। हम्म। सभी पक्षी उस दिन का इंतजार करने लगे और भगवान के पास जाने का वो दिन आ ही गया। सभी ने एक दूसरे को बुलाया और वे सभी भगवान के पास पहुंच गए। पहला नंबर था तोते का। उसने कहा, हे भगवान, मैं हरे भरे पेड़ों पर रहता हूँ, आप मुझे हरा रंग ही दे दो, इससे मैं किसी को नजर ही नहीं आऊंगा। पर मेरी चोंच सिर्फ लाल करना, हम्म, मेरी पसंद की लाल मिर्ची जैसी। भगवान ने कहा, ठीक है। उन्होंने तोते को हरा रंग दिया। उसके बाद आई चिड़िया रानी की बारी। भगवान जी, मैं मिट्टी में दाने खोजती हूँ, मेरा घर भी घास और छोटी लकड़ियों का बनता है, इसलिए आप मुझे वैसा ही रंग दे दो। भगवान ने उसकी इच्छा पूरी की। फिर आई चील की बारी। भगवान जी, मैं ऊंचे ऊंचे पर्वतों पर रहती हूँ, आप मुझे वैसा ही रंग दो। भगवान ने उसे भूरा रंग दिया। उसके बाद मोर आया। मोर को वहां रखे हुए सभी रंग पसंद आ गए थे। उसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि कौन सा रंग मांगूं। वो बोला, भगवान जी, मुझे सभी रंग थोड़े थोड़े दो। भगवान ने उसकी गर्दन नीली कर दी, पंख हरे और नीले बनाए और उसके ऊपर पीले पीले बिंदु दिए। मोर खुशी से नाचते नाचते चला गया। ऐसा करते करते सभी रंग खत्म हो गए, पर कौवा, कोयल, बत्तख और बगुला नहीं आए।
बाकी के पक्षियों ने उन्हें बुलाया, अरे चलो चलो, देर की तो भगवान जी के सभी रंग खत्म हो जाएंगे ना। कौवा और कोयल तुरंत पहुंचे। देखा तो क्या, सभी रंग बिल्कुल थोड़े थोड़े ही बचे थे। अब क्या करें? वो भगवान जी से बोले, भगवान जी ये सभी रंग मिला लो और जो नया रंग तैयार हो वो हमें दे दो। भगवान जी हंसे, क्योंकि उन्हें मालूम था कि सभी रंग मिलाएं तो काला रंग बनता है। पर वो चुपचाप रहे। उन्होंने सभी रंग मिलाए और दे दिए उनको। दोनों ने एक दूसरे की ओर देखा, एकदम काले काले ढुस। पर अब क्या करते, चले गए वैसे ही। रास्ते में उन्हें बत्तख और बगुला दिखा। उन दोनों को देखकर वो हंसने ही लगे। कौवे को गुस्सा आया। वो बोला, काला तो काला, पर हमारा एक रंग तो है, तुम दोनों को वो भी नहीं। टुक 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 टुक। तो बच्चों, पता चला ना कि अगर समय पर नहीं पहुंचे तो क्या हाल होता है।